नमस्कार दोस्तों, आज TGT PGT से संबंधित आज आपके लिए एक अच्छी खबर है। दोस्त, हम आपको बता दें, क्योंकि आज की इस खबर में हम बात करने वाले हैं विज्ञापन वर्ष 2022 के 27,000 पदों के नए विज्ञापन को लेकर के, तो और साथ ही साथ विज्ञापन वर्ष 2016 के बचे हुए अभ्यर्थियों का समायोजन और साथ ही साथ विज्ञापन वर्ष 2011 जीव विज्ञान की लिखित परीक्षा परिणाम को लेकर के। तो चलिए देखते हैं आज की यह समाचार न्यूज क्या है। दोस्त, हम आपको बता दें, आज प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान बिल्कुल माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के उप सचिव नवल किशोर जी से मिले हैं और उन्होंने अपना एक ज्ञापन सौंपा है और ज्ञापन में क्या लिखा है, क्या मांगे रखी हैं और उसका क्या प्रतिक्रिया आई है, चलिए देख लेते हैं। तो दोस्त, आप यह देख रहे हैं, बिल्कुल यह ज्ञापन है आज का, बिल्कुल कि सेवा में आदरणीय अध्यक्ष महोदय, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड एलनगंज प्रयागराज महोदय, आपको सादर अवगत कराना है कि प्रतियोगी छात्रों के विभिन्न मांगों को लेकर एक ज्ञापन आपके सम्मुख प्रस्तुत किया जा रहा है। प्रतियोगी मोर्चा द्वारा प्रस्तुत यह ज्ञापन न्यायोचित मांगों पर आधारित है और आपसे आग्रह है कि इन मांगों पर सहानुभूतिपूर्वक विचार किए जाने की आवश्यकता है जो निम्न है। क्या है दोस्त, कितने पॉइंट हैं? पहला पॉइंट ये है कि विज्ञापन वर्ष 2022 के 27,000 पदों के नए विज्ञापन को विज्ञापित किए जाने को लेकर चयन बोर्ड की स्थिति स्पष्ट करना चाहिए, क्योंकि बार बार दोस्त यह बात बहुत पहले से चली आ रही है कि सत्ताईस हज़ार अब वैकेंसी आ रही है, अब वैकेंसी आ रही है, लेकिन कब आ रही है, आज यह स्पष्ट रूप से इन्होंने वार्ता की है। प्रतियोगी मोर्चा अध्यक्ष जी ने लिखा है कि प्रतियोगी मोर्चा की मांग है कि TGT PGT के सत्ताईस हज़ार पदों का विज्ञापन अतिशीघ्र जारी किया जाना चाहिए। दूसरी मांग क्या थी दोस्त कि विज्ञापन वर्ष 2016 के बचे हुए अभ्यर्थियों का समायोजन एवं विज्ञापन वर्ष 2021 का संपूर्ण समायोजन अब अतिशीघ्र किया जाना आवश्यक है, क्योंकि इनमें अवा अनावश्यक विलंब हो चुका है। दोस्त, इसके साथ साथ ही तीसरी तीसरी बात क्या है दोस्त, तीसरी जो मांग थी वह क्या है, इसको भी देखते हैं। देखिए, तीसरी बात यह थी कि विज्ञापन वर्ष 2011 जीव विज्ञान की लिखित परीक्षा परिणाम को अतिशीघ्र घोषित किया जाए, क्योंकि इसमें 11 वर्ष का विलंब हो चुका है जो न्यायोचित नहीं है। दोस्त, इतने समय का यह बताइए, इतने समय का यह परिणाम आज तक घोषित नहीं हो चुका है। और चौथा पॉइंट क्या है कि विज्ञापन वर्ष 2016 एवं 2021 प्रतीक्षा प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों को नियम तेरह तीन के अंतर्गत जिला विद्यालय निरीक्षक को चयन बोर्ड द्वारा एक सर्कुलर जारी कर उनकी नियुक्ति प्रक्रिया पूरी कराई जानी चाहिए या काउंसलिंग के द्वारा विद्यालय विद्यालय आवंटन कर नियुक्ति प्रक्रिया पूर्ण किया जाना चाहिए। प्रतियोगी छात्र हितों के उपरांत चार बिंदुओं पर आपका ध्यान आकर्षित किया गया है और आपसे आशा है कि त्वरित निर्णय कर बेरोजगार प्रतियोगी छात्रों की समस्याओं का अतिशीघ्र समाधान करेंगे। दिनांक आप देख रहे हैं दोस्त कि यह आज की बिल्कुल डेट है और विक्की खान अध्यक्ष प्रतियोगी मोर्चा, ठीक है। और हम आपको बता दें इससे संबंधित जो वार्ता हुई, क्या डिसीजन आए, उसके लिए हम बात करते हैं।
आज माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर नए विज्ञापन और समायोजन के मुद्दे को लेकर सैकड़ों प्रतियोगी छात्रों ने विक्की खान के नेतृत्व में धरना प्रदर्शन किया। लगभग 12 बजे सात सदस्य प्रतिनिधि मंडल, जिसमें विक्की खान, सरिता पटेल, नीलम यादव, सौरभ सिंह पाल, धीरज सिंह, आजाद कुमार, अजय यादव शामिल थे। प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व कर रहे विक्की खान ने डिप्टी सचिव नवल किशोर से वार्ता किया। वार्ता में डिप्टी सचिव नवल किशोर ने बताया कि नया विज्ञापन 2022 के लिए वर्तमान में 5000 अधियाचन आए हुए हैं, जिसमें से 1000 पदों पर समायोजन करना है। दोस्तों, अधियाचन कितना है? 5000, जिसमें से बता रहे हैं कि 1000 अभी समायोजन करना है। समायोजन के उपरांत ही नया विज्ञापन जारी किया जाएगा। विक्की खान ने इतने कम पदों पर विज्ञापन को लेकर आपत्ति जताई, जिस पर उनका कहना था कि दोबारा अधियाचन का पोर्टल खोल ज़्यादा से ज़्यादा अधियाचन मंगाकर विज्ञापन जारी किया जाएगा। समायोजन के मुद्दे पर उनका कहना था कि विज्ञापन वर्ष 2016 एवं विज्ञापन वर्ष 2021 का संपूर्ण समायोजन 22 मार्च तक कर दिया जाएगा। दोस्त, यहाँ देख रहे हैं आप कि यह बिंदु कि 2016 और 2021 का संपूर्ण समायोजन कह रहे हैं कि 22 मार्च तक कर दिया जाएगा। वार्ता के क्रम में विक्की खान ने डिप्टी सचिव से कहा कि अगर 22 मार्च तक समायोजन नहीं होगा तो 23 मार्च से प्रतियोगी मोर्चा के नेतृत्व में चयन बोर्ड पर 11 बजे आमरण अनशन आरंभ कर दिया जाएगा। दोस्त, विज्ञापन वर्ष 2011 जीव विज्ञान की लिखित परीक्षा परिणाम पर उनका कहना था कि इसी मार्च के अंत तक लिखित परीक्षा परिणाम को घोषित किया जाएगा और अप्रैल के प्रारंभ में उसका साक्षात प्रारंभ किया जाएगा। प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर उनका कहना था कि नियम तेरह तीन के अंतर्गत जिला विद्यालय निरीक्षक को ऐसी नियुक्ति के लिए चयन बोर्ड द्वारा एक निर्देश जारी किया गया किया जाएगा और इस मुद्दे पर बोर्ड में मीटिंग करके समाधान किया जाएगा। प्रदर्शन करने वालों में ब्रजेश मौर्य, संजय कुमार, दीपक सिंह, ज्ञान प्रकाश यादव लोग उपस्थित रहे और साथ साथ में ही विक्की खान अध्यक्ष प्रतियोगी मोर्चा भी मौजूद रहे।